Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपको क्लास फोर की recruitment के लिए जीए का पार्ट कवर करवा रही हूँ which which is of forty marks. Okay, तो अ, अभी हमारा INDIAN HISTORY का पार्ट चल रहा है जिसमें ancient history and medieval history आपकी कवर हो चुकी है। MODERN HISTORY आपकी अ, फ़िलहाल चल रही है। मैंने ऑलरेडी फाइव लेक्चर्स आपके जो हैं वो कवर करवा दिए हैं MODERN HISTORY के, and this is your six lecture. अगर आप फर्स्ट time मेरी वीडियो देख रहे हैं तो I will recommend कि आप पहले जाके वो पाँच लेक्चर्स देख लीजिए ताकि आपको पता चले कि किस तरह से जो स्टोरी है वो आगे बढ़ रही है, ठीक है, और आप लेफ्ट आउट फील ना करें इस लेक्चर में। अगर आपको बाकी लेक्चर्स देखने हैं तो go to the playlist option on your YouTube, चाहे वो ऐप पे है चाहे वो लैपटॉप पे है, वहाँ से आप क्लास फोर की जो general awareness की प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर सारे लेक्चर्स अवेल कर सकती हैं। जो भी यहाँ पर सिलेबस के लेक्चर्स हैं वो सारे वहाँ पे अवेलेबल हैं आपके लिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए एंड सब्सक्राइब बटन के साथ ही एक नोटिफिकेशन बेल भी आता है, आप उसे भी ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा क्या कि जब भी हमारे चैनल पर किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड न्यू वीडियो अपलोड करता है तो आपके फ़ोन में आपको नोटिफाई हो जाएगा that new video has been up on the channel, ठीक है। जैसे मुझे बहुत बारी uh, जो है मैसेजेस आते हैं, पर्सनल मैसेजेस कि मैम नेक्स्ट लेक्चर कब आ रहा है, so you can get yourself notified notification bell को क्लिक करके, ठीक है। इसके अलावा जो हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं आप उन्हें भी ज्वाइन कर सकते हैं। TELEGRAM पे आपके क्विजेज हम करवाते हैं, INSTAGRAM पर और Facebook पर आपको चैनल की अपडेट्स मिलती रहती हैं और अगर कोई recruitment रिलेटेड अपडेट होती है तो वो भी आपको Facebook और इंस्टा पे अवेल हो जाती है। तो चलिए आज का लेक्चर देख लेते हैं। अब लास्ट मैंने आपको जो बताया था that was related to civil disobedience movement जो हुई थी क्योंकि गांधी जी और इरविन के बीच में एक अग्रीमेंट टाइप का हुआ था जिसमें गांधी जी ने 11 पॉइंट डिमांड रखी थी लॉर्ड इरविन के सामने एंड ही रिफ्यूज्ड, और उस वजह से उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। उसी दौरान राउंड टेबल समिट्स जो हैं या राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस जो हैं वो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने करवाई जस्ट कि ताकि उसमें इंडियंस भी पार्टिसिपेट करें और ये जो मतभेद है दोनों के बीच में उसे कुछ हद तक सेटल किया जा सके। तो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो थी वो 1930 में हुई थी और किसी भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो मेंबर हैं उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया था। क्यों? क्योंकि it was a part of civil disobedience movement to boycott round table conference. ठीक है, तो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को इंडियन नेशनल कांग्रेस ने पूरी तरह से बॉयकॉट किया। ठीक है, और अ, फिर हुई सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस 1931 में, जिसमें महात्मा गांधी ने पार्टिसिपेट किया and he was a representative of Indian National Congress. और इसी दौरान सरोजनी नायडू जी ने भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के फीमेल रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे पार्टिसिपेट किया। ठीक है, कम्युनल इलेक्शंस भी इसी दौरान हेल्ड कराए गए थे 1931 के अराउंड। ठीक है, और थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हुई थी वो 1932 में हुई थी, जिसमें जो है जिन्ना जी ने पार्टिसिपेट नहीं किया था। और जो एक पॉइंट आपको ध्यान रखना है जो बहुत बार एग्जाम्स में आता है वो ये है कि कौन से पॉलिटिकल लीडर हैं जिन्होंने तीनों की तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस जो हैं वो अटेंड की, तो he was B R Ambedkar. ठीक है, ये आप याद रखिएगा कि जो बी आर अंबेडकर थे उन्होंने सारी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है वो अटेंड की। ठीक है, अब इसके बाद इन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस के बीच में भी कुछ जो है इवेंट्स हुए हैं जो मैं अब आपको बताती हूँ। मैं चाहती थी कि पहले एक बारी आपको ओवरव्यू दे दूँ राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस का, एंड इसके अलावा राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस का कोई हल निकला, मतलब was it successful? So no, it was not successful. कोई भी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो थी वो सक्सेसफुल नहीं हो पाई। ठीक है, तो अब देखो, जब फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई, इंडियन नेशनल कांग्रेस में से किसी ने पार्टिसिपेट नहीं किया, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी उन्होंने इंसिस्ट किया कि भाई ऐसे तो बात नहीं बनेगी, क्योंकि अगर इंडियन इंडियन जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं वही पार्टिसिपेट नहीं करेंगे इंडियन नेशनल कांग्रेस में, सॉरी जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है उसमें, तो फिर इस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को रखने का कोई मतलब ही नहीं बनेगा। तो क्या किया कि इरविन जो थे ही अप्रोच्ड गांधी जी, और गांधी जी और इरविन के बीच में एक पैक्ट हुआ जिसमें गांधी जी ने इरविन को कुछ डिमांड रखी, जिसमें से कुछ डिमांड जो है वो लॉर्ड इरविन ने मान ली। ठीक है, तो 1931 में गांधी इरविन पैक्ट हुआ जिसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो थी वो बंद कर दी। ठीक है, उसे बंद कर दिया। उन्होंने अग्री किया कि अब हम सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है उसे अटेंड करेंगे। इसके बदले में इरविन को क्या देना पड़ा, उन्होंने सॉल्ट बनाने का जो राइट था वो विलेजर्स को वापस कर दिया। ठीक है, और गांधी जी ने आ, उन्हें डिमांड किया था कि सभी प्रिजनर्स को रिलीज़ किया जाए बट इरविन ने सिर्फ पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिलीज़ किया था। यही वो time था जब भगत सिंह, राजगुरु जैसे जो थे उनको फांसी होने वाली थी 20 दिन में, और इरविन ने उन्हें रिलीज़ करने से मना कर दिया। ठीक है, इस अब क्योंकि इरविन ने उनकी कुछ बातें मान ली थी तो गांधी जी को सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जाना पड़ा और इसी वजह से गांधी जी को बहुत ज़्यादा हेट मिला था। इंडियंस ने बहुत ज़्यादा उन ब्लैक फ्लैग्स जो थे वो होस्ट किए थे गांधी जी के अगेंस्ट, क्योंकि उन्हें लगा कि गांधी जी जो थे वो एबल ही नहीं हो पाए भगत सिंह की जो हैंगिंग थी उसे रोकने में। ठीक है, इसी दौरान एक और चीज़ हुई कि सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो थी वो भी वर्क नहीं की और गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो थी वो वापस से स्टार्ट कर दी। So civil disobedience movement phase two अगर कभी आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो इट विल बी इन 1932, और अगर civil disobedience movement in general पूछा जाएगा तो it will be in the year 1930। ठीक है, तो ये चीज़ें भी आपको याद रखनी है। Then second round table conference के बाद गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू कर दी और जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने भी अपना पैंतरा खेला और उन्होंने कम्युनल अवार्ड्स जो थे वो प्रेजेंट किए। ठीक है, अब इन अवार्ड्स को रामसे मैकडोनल्ड अवार्ड भी बोला जाता है। ठीक है, इस, इसको क्या बोला जाता है? रामसे मैकडोनल्ड अवार्ड भी बोला जाता है। इसमें क्या था, इस अवार्ड में Muslim, Sikhs, Indians, Christians, Anglo Indians, women और बैकवर्ड क्लासेस सभी को एक रिप्रेजेंटेशन दी जा रही थी। ठीक है, जिससे आ, क्या था कि ये चाहते थे डिवाइड एंड रूल पॉलिसी कि क्या करें, जिस जिस चीज़ों से फूट पड़ सकती है वो चीज़ इन्होंने स्टार्ट कर दी, जिसकी वजह से क्या हुआ, गांधी जी जो थे he went to a fast unto death. ठीक है, तो गांधी जी फास्ट पे चले गए और बी आर अंबेडकर जो थे then he came to Gandhi ji to break his fast. और ये कहाँ पर हुआ, ये हुआ येरवडा जेल में, पुणे में है जो, ठीक है, और वहाँ पर हुआ आपका पुणे पैक्ट, गांधी जी का फास्ट खत्म करने के लिए। तो किसके बीच में हुआ पूना पैक्ट? एम के गांधी और बी आर अंबेडकर के बीच में। और ये किसने करवाया? मदन मोहन मालवीय जी ने और राजेंद्र प्रसाद ने मिलके ये पूना पैक्ट करवाया। इसमें बोला क्या गया, इसमें बोला गया कि जो स्पेशल ट्रीटमेंट है डिप्रेस्ड क्लासेस को वो दिया जाएगा। ठीक है, गांधी जी इस बात के लिए मान गए और जो सेपरेट इलेक्टोरेट का जो डिमांड था वो मना कर दिया गया कि सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं मिलेगा बैकवर्ड क्लासेस को। ठीक है, बट जो सीट्स हैं, जो रिजर्व सीट्स हैं उनकी वो बढ़ा दी जाएँगी। ठीक है, तो ये था पूना पैक्ट। और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद 1940 में जस्ट अ सेकेंड, 1940 में क्या हुआ, 1940 में आपका अगस्त ऑफर आया, ठीक है। तो अगस्त ऑफर में क्या हुआ, उस time पे वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था, ठीक है। तो वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था और जो, अ, ब्रिटिशर्स थे उन्हें इंडियंस की कोऑपरेशन की ज़रूरत थी। यहाँ पर इंडियंस, अ, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जो थे वो मूवमेंट्स कर रहे थे और इंडियंस, अ, जो ब्रिटिशर्स थे उनको चाहिए थे इंडियंस की कोऑपरेशन। तो उन्होंने एक अगस्त ऑफर निकाला जिसमें उन्होंने बोला कि, अ, कुछ ऑफर्स दिए कि वर्ल्ड वॉर टू ख़त्म होने दीजिए, हम आपको डोमिनियन से स्टेटस का भी प्रॉमिस देते हैं, अ, हम आपको प्रॉमिस करते हैं कि आपको एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली भी बना देंगे। मतलब there were a few promises जो अगस्त ऑफर में उन्होंने ऑफर किए, बट ये इंडियंस को बिल्कुल मंजूर नहीं था और इंडियंस ने क्या किया, इंडिविजुअल सत्याग्रह शुरू कर दिया। अब इंडिविजुअल सत्याग्रह में आपको ज़्यादा कुछ नहीं याद रखना है, आपको सिर्फ ये याद रखना है कि फर्स्ट इंडिविजुअल सत्याग्रह जो था वो वि-, विनोबा भावे ने स्टार्ट किया था एंड सेकंड जो थे जिन्होंने इंडिविजुअल सत्याग्रह में पार्टिसिपेट किया ही वॉज जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। अब अगस्त ऑफर तो मना हो गया, देन उसी के बाद क्रिप्स मिशन आ गया, ठीक है। तो क्रिप्स मिशन में, अ, सर स्टैनफोर्ड, सर स्टैफर्ड क्रिप्स जो थे उन्हें भेजा गया इंडिया कि इंडियन लीडर्स के साथ आप सेटल कीजिए टर्म्स ताकि वो हमें हेल्प प्रोवाइड करें इन वर्ल्ड वॉर टू, ठीक है। तो उन्होंने एक प्रपोज डोमिनियन स्टेटस फिर से ग्रांट करने की बात की आफ्टर वॉर। तो गांधी जी ने और कांग्रेस ने रिफ्यूज़ कर दिया कि अब हम आपके किसी भी फ्यूचर प्रॉमिस को नहीं मानेंगे और गांधी जी ने क्रिप्स मिशन को ही बोला post dated cheque on a falling bank, ठीक है, ऑन अ फॉलिंग, फॉलिंग बैंक या फिर क्रैशिंग बैंक, ठीक है। तो ये भी बहुत बारी क्वेश्चन आता है कि गांधी जी ने किस को बोला था, अ, पोस्ट डेटेड चेक, तो ये बोला था क्रिप्स मिशन को, क्योंकि ये भी बेस था सिर्फ फ्यूचर प्रॉमिसेस पे, ठीक है। तो क्रिप्स मिशन भी फेल हो गया। देन इन्होंने क्या स्टार्ट कर दी, क्विट इंडिया मूवमेंट, कि अब आप क्या करो, सिंपली आप छोड़ के जाओ अब इंडिया को। पहले ये लोग क्या कर रहे थे, पहले ये कॉम्प्रोमाइजेस को तैयार थे, बट जैसे जैसे ब्रिटिशर्स ने इन्हें और ज़्यादा एक्सप्लॉइट करना शुरू किया तो ये चीज़ जो थी it instigated quit India movement. It was the movement जिसके स्टार्ट होने पे ही मेजर पॉलिटिकल लीडर्स सबको डाल दिया गया जेल में, ठीक है। और ये जो थी 1857 के बाद सबसे ज़्यादा वॉयलेंट मूवमेंट थी इंडिया में, ठीक है, अगेंस्ट ब्रिटिशर्स। और ये कहाँ से स्टार्ट हुई थी, बॉम्बे से, ठीक है। इसमें मास स्ट्रगल हुआ on the non violent lines widest possible scale. But बाद में क्योंकि जब पॉलिटिकल लीडर्स जो थे वो जेल में उन्हें डाल दिया गया तो इट बिकेम वॉयलेंट। और इसी दौरान गांधी जी ने स्लोगन दिया था डू और डाई का, ठीक है। तो क्विट इंडिया मूवमेंट जब हुई then after some time cabinet mission एक बनाया गया जिसमें तीन मेंबर्स थे। आपको ध्यान रखना है ये तीन मेंबर्स में से किसी एक का नाम आपको पूछा जा सकता है एग्जाम में। तीन मेंबर्स थे जिन्होंने आ, मिलकर कैबिनेट मिशन बनाया ताकि किस तरह से जो पावर्स हैं वो ट्रांसफ़र कर, करी जा सके इंडिया को, ठीक है। तो एक थे लॉर्ड पेथिक लॉरेंस जो कि इसके लीडर थे, ठीक है। फिर सर स्टेफर्ड क्रिप्स, इन्हें वापस बुलाया गया, एंड ए वी अलेक्जेंडर, ठीक है। और इस time पर ब्रिटिश के जो प्राइम मिनिस्टर थे वो कौन थे? क्लीमेंट एटली, ठीक है। तो क्रिप्स जो कैबिनेट मिशन था उसी के बाद क्लीमेंट एटली ने डिक्लेयर किया 20 फरवरी 1947 को कि इंडिया को 30 जून 1947 तक इंडिपेंडेंस हम लोग दे देंगे, ठीक है। और उस time पर उन, जो इंडिया के वॉइसरॉय थे वो थे लॉर्ड वेवल, और उन्होंने ही डिक्लेयर किया क्लीमेंट एटली ने कि अब जो इंडिपेंडेंस है वो कौन करवाएँगे? लॉर्ड माउंटबैटन, ठीक है। तो अब लॉर्ड माउंटबैटन ने फिर फाइनली डिक्लेयर किया लॉर्ड माउंटबैटन प्लान में थर्ड जून को कि जो आपको पावर्स हैं, जो आपको पावर्स हैं वो पंद्रह अगस्त को दे दी जाएँगी और इंडिया को दो जो है पार्ट्स में डिवाइड किया जाएगा, इंडिया और पाकिस्तान, ठीक है। इंडिया और पाकिस्तान में डिवाइड किया जाएगा और इस बाउंड्री को बोला जाएगा रेडक्लिफ लाइन। और जो प्रिंसली स्टेट्स हैं वो खुद डिसाइड करेंगे कि उन्होंने इंडिया को ज्वाइन करना है या फिर पाकिस्तान को। अब बिगेस्ट प्रिंसली स्टेट कौन सी थी जिसने इंडिया को ज्वाइन किया? इट वॉज हैदराबाद, ठीक है। हैदराबाद बिगेस्ट प्रिंसली स्टेट थी जिसने इंडिपेंडेंस के बाद इंडिया को ज्वाइन किया, ठीक है। So that was our Indian independence जो स्ट्रगल थी। अब कुछ फैक्ट्स हैं, कुछ uh, ऐसी चीज़ें हैं जो एग्जाम्स में पूछ ली जाती हैं, तो लेट्स डिस्कस दोज ऑल्सो। तो अगर हम सोशल रिफॉर्मर्स की बात करें इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के time पर, तो देर वर अ फ्यू, ठीक है, जिनमें से राजा राम मोहन राय के बारे में बहुत सुना होगा। He worked a lot to abolish sati और फाइनली लॉर्ड बेंटिंक की हेल्प से ठीक है, लॉर्ड बेंटिक की हेल्प से इन्होंने सती को अबॉलिश किया। इन्होंने एक बुक लिखी थी अ गिफ्ट टू मोनोथ-, मोनोथीस्ट्स, ठीक है, और इन्होंने ही एस्टैब्लिश किया था ब्रह्म समाज को और अमित, आत्मीय सभा को, ठीक है। तो एग्जाम में जनरली यही पूछा जाता है कि हु वाज द फाउंडर और हु एस्टैब्लिश्ड ब्रह्म समाज या फिर आत्मीय सभा, तो क्या आएगा आपका आंसर? राजा राम मोहन राय। और इन्होंने ही एस्टैब्लिश किया था वेदांता कॉलेज को भी, ठीक है। फिर आता है आर्य समाज। आर्य समाज के जो मेजर, अ, जो प्रीचर थे, ही वॉज स्वामी दयानंद सरस्वती। बॉम्बे में इन्होंने आर्य समाज को स्टार्ट किया और इन्होंने अनटचेबिलिटी, चाइल्ड मैरिज और कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को अपोज किया हुआ था, ठीक है। फिर अगर आगे बात करें तो स्वामी वि-, विवेकानंद जो थे, इन्होंने रामकृष्ण मिशन शुरू किया and he was a disciple of Ramakrishna Paramahamsa, ठीक है। फिर श्री नारायण गुरु जो थे, उन्होंने ही स्लोगन दिया था one caste one religion and one god for mankind, because उस time पे आपको पता है, अ, कि बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन थी रिलीजन्स को लेके, कास्ट को लेके, अ, तो ये लोग जोड़ना चाहते थे इंडियंस को साथ में, इसलिए ये लोग इस तरह से काम कर रहे थे कि इंडियंस जो हैं मिलकर, मिलकर अपोज करें इन चीज़ों का and they should, uh, stand as a single unit against Britishers, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। अगर इंडियन बुरके की बात करें तो वो किसे बोला गया था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी को। अगर आपको कभी क्वेश्चन आ जाए कि grand old man of India किसे बोला गया है, तो ही was Dadabhai Naoroji. Political guru of Gandhi ji, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ही इज गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। और पाकिस्तान की फर्स्ट time डिमांड या फिर पाकिस्तान टर्म जो है वो फर्स्ट time कहाँ कॉइन की गई थी? 1940 में कॉइन की गई थी। लाहौर सेशन था मुस्लिम लीग का, वहाँ पर पाकिस्तान टर्म कॉइन की गई थी और वहीं पे पहली बार डिमांड जो थी वो जनरेट हुई थी पाकिस्तान के लिए। फिर इंडियन नेशनल आर्मी की अगर हम बात करें, इसे आज़ाद हिंद फौज भी बोला जाता है, ठीक है। इसे स्टार्ट किया था मोहन सिंह ने। इसे स्टार्ट किया था किसने? मोहन सिंह ने, ठीक है। 1942 में क्या हुआ कि सुभाष चंद्र बोस जो थे उन्होंने आईएनसी को रिजाइन कर दिया, ठीक है। जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी इनके साथ इनकी, अ, जो थॉट्स थे वो मिल नहीं पा रहे थे, तो 1942 में इन्होंने आईएनसी को रिजाइन किया और उसके बाद इन्होंने बनाया फॉरवर्ड ब्लॉक सुभाष चंद्र बोस ने ही, और later on Indian National Army को रिवाइव किया। इंडियन नेशनल आर्मी को रिवाइव किया सुभाष चंद्र बोस ने ही, कहाँ पर? सिंगापुर में, ठीक है, तो मैं ये सब क्यों बता रही हूँ, क्योंकि बहुत बार पूछ लिया जाता है कि इंडियन नेशनल आर्मी को कहाँ रिवाइव किया सुभाष चंद्र बोस ने, क्योंकि it was a major event, तो सिंगापुर में किया। ठीक है, और उससे पहले क्या बनाया था, तो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाया था उन्होंने। ठीक है, तो ये सब कुछ चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए about your Indian national struggle. अब कुछ और चीज़ें बची हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो इम्पोर्टेंट हैं, which I will cover in next lectures. ठीक है, but as पर the events that happened for Indian independence struggle, तो वो आपके कंप्लीट हो चुके हैं। ठीक है, तो, uh, I will come, I will come up with another lecture जिसमें मैं आपको MODERN HISTORY ख़त्म करवा दूंगी। Then there be just one video left जिसमें हम लोग एम सी क्यूज़ डिस्कस कर लेंगे जो भी हमने MODERN HISTORY में पूरा पढ़ा है, ताकि आप लोगों की रिविजन हो जाए और जो भी हमने अभी तक पढ़ा है वो आपको पता चले कि आपको याद भी है कि नहीं याद है। ठीक है, तो दीज आर फाइव क्वेश्चंस जिनके आपको आंसर्स मिल जाने चाहिए वीडियो में ही। Uh, I look forward to your answers in the comment section. अगर कोई आपको डाउट हो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, कोई सजेशन हो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। So with that I complete my lecture. Thank you so much and God bless you.